है कि ए माइनस बी ए के इक्वल है, यदि ए माइनस बी ए के इक्वल है तो implies and implies by A intersection B equal to phi होगा, या ए इंटरसेक्शन बी फाई के इक्वल है तो ए माइनस बी जो होगा ए के इक्वल होगा। ये आपको दिखाना है, मतलब यह दिया है तो इसे प्रूव करना है और यह दिया है तो इसे प्रूव करना है। तो चलिए दोनों को हम लोग एक एक करके बनाते हैं। मान लेते हैं, माना ए माइनस बी जो है ए के इक्वल है, ए माइनस बी ए के इक्वल है। इसका मतलब यही ना हुआ, ए देखिए ए माइनस बी ए आ जा रहा है, इसका मतलब बी में और ए में कोई भी एलिमेंट उभयनिष्ठ नहीं है। कह, ठीक है, कहने का मतलब मान लो अगर ए में एलिमेंट है आपका वन टू थ्री और बी में एलिमेंट है फोर फाइव, तभी ना यहाँ ए माइनस बी कर रहे हो तो आपका वन टू थ्री ही यानी ए ही आ जा रहा है, ए ही आ जा रहा है। इसका मतलब यही ना हुआ कि ए और बी क्या है, असंयुक्त है, ए और बी असंयुक्त है। तो यहाँ लिख देते हैं कि ए और बी, ए और बी असंयुक्त, असंयुक्त समुच्चय है, असंयुक्त समुच्चय है। तो असंयुक्त समुच्चय है, इसका मतलब यही ना हुआ कि ए इंटरसेक्शन बी फाई होगा, तो यह प्रूफ हो गया, यह होने पर यह प्रूफ हो गया। अब फिर दोबारा आपकी बार मान लेते हैं कि ए इंटरसेक्शन बी फाई के बराबर है, यानी इसका मतलब यही ना हुआ कि ए और बी, ए और बी असंयुक्त है, असंयुक्त समुच्चय है, असंयुक्त समुच्चय है, यानी इनमें कुछ भी कॉमन नहीं है। तो यानी ए माइनस बी निकालोगे तो जब कुछ उभयनिष्ठ ही नहीं है तो आपका ए ही आ जाएगा। तो यहाँ से ये आपका प्रूव हो गया। दिखा दिए ना कि यह दिया है तो यह प्रूफ हो गया, यह दिया है तो यह प्रूफ हो गया। समझ गए। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। चलिए अगला देखो।